हेलो वीवन स्वागत हैं आप सभी का इसमें वीडियो में इस वीडियो के थो उम्लब 20 इंपार्टन जीगे के कोश्चन से डिसकस करने माले हैं तो कर आप किसी भी एक्जाम की प्रेप्रेशन कर रहे हो तो यह वीडियो आपके लिए हेलफुल है सो स्टार्ट करते हैं वीडियो फर्स्ट कोश्चन आपका वट इस दी रैंक ओफ इंडिया इन लॉगिस्टिक पर्फॉर्मेंस इंडेक्स 2023 में भारत का रैंक क्या रहा राइटन सर्थ ऑप्शन नम्बर सी 38 रहा ठीक है अगला कोश्चन है जस्टिस रितु भारती बिकेम फर्स्ट वोमें चीप जस्टिस ऑफ विच हाई कोट जस्टिस रितु भारती जो है यह पहली महिला महिला जो है चीप जस्टिस बनी है कौन सी हाई कोट की पीडियेफ क के लिए आपको डिस्क्रिप्शन में टालिग्राम का लिंक मिल जाएगा आप जोइंग कर सकते हो अगला कोशिन है वाट इस दी नेम ओफ वर्ल्ड फर्स वूड़न सेटलाइट दुनिया के पहले वूड़न सेटलाइट का नेम क्या है अप्शन नमर सी लिंगो साट विच फिल्म वन बेस्ट फिल्म आवाड अट बाफ्ट आवाड 2024 बाफ्ट आवाड 2024 में बेस्ट फिल्म का आवाड किसको मिला बताएगे अप्शन नमर बी अपन हेमर वो बिकेम दे न्यू प्रेसिदेंट आफ आई सी जी इंटरनेशनल कोर्ट आफ जस्टिस के नए प्रेसिदेंट धाट मिन्स नए अध्रक्ष कौन बने है अप्शन नमर एक नवाव सलम अगला कोशिन है साल 24 में कितने लोगों को भारत रत्न अवाड से सम्मानित किया गया अप्शन नमर ए टोटल पाँच लोगों को ठीक है अगला कोशिन है विगलन्स कमिशनर आफ इंडिया विगलन्स कमिशनर आफ इंडिया के रूप में किरों ने सपत लिया है अप्शन नमर है ए एस राजीव अगला कोशिन है वो वन बेस्ट एक्टर आवर्ड आट दादा साहव फाल के इंट्रनेशनल फिल्म फेस्टिबल आवर्ड टोथाजन टवनिटिफ़ इंडिया पताए निमलकित में से किसने जो है दादा साहब फैल के इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल अवर्ड दो हजार चॉबिस का बेस्ट एक्टर अवर्ड जीता शाहरुक खान अगला कोशिन है अगला कोशिन है अगला कोशिन है फो वस अपॉइंट अज अडिशनल जज अफ जमुएंट कश्मीर अफ लद्दाख हाई कूट के अडिशनल जज के रूप में किनको न्युक्त किया गया है किनको अपॉइंट किया गया है बताईए जस्टिस मौहम्मद यूशूफ वानी विच गुल्फ कंट्री विल पाथिसिपेट इन दह में सौधी अरब who presidized over the third session of the international congress in madras बताइए international congress के तीसरे session को madras में किसके द्वारा अध्यक्षता किया गया था इसका बदरुद्दिन तयाब जी चलिए researchers from kerala university have discovered a 5200 year old hadapan settlement in which state बताइए kerala university के researcher के द्वारा पावन सो साल पुराना old hadapan settlement कौन से state में इसका जो है ये खोच किया गया बताइए ये आपका option नमरे गुजराद state में किया गया थीक है अगला कोश्चिन है who won the 2024 world press photo of the year award बताइए 2024 का world press photo of the year award किसको मिला option number c मुहम्मद सलीम अगला कोश्चिन है what is the rank of India's road system in the world हमारा जो भारत का road network है तो उसमें world में हमारा rank कितना है option number 1 का second और number 1 पे है आपका USA अगला कोश्चिन है national waterway 1 connects alhabad to haldiyah including which three river national waterway 1 जो है ये connect करता है alhabad को haldiyah से कौन सी तीन river को include करके ये connect करता है बताइए option number C हो जाएगा आपका गंगा भागी रथी और हुगली अगला कोश्चिन है वेर इस दीन दयाल उपध्याय पोर्ट लोकेटर दीन दयाल उपध्याय पोर्ट जो है ये आपका कौन से राज्य में है ये आपका कहा है option number गुजरात स्टेट में विच इस द लॉंगेश नेशनल हाइवे ऑफ इंडिया भारत का सबसे बड़ा नेशनल हाइवे कौन सा है सबसे बड़ा एनच कौन सा है अप्शिन नम्बब भी एनच फोटीफूर अगला कोशिन है विच इस द फॉर्स रेल्वे स्टेशन इन द कंट्री विच इस कंप्लेटली ऑपरेटेड बाय वोमन देश का इसा पहला कौन सा एक मात स्टेशन है जो कि कंप्लेटली वोमन के द्वारा ऑपरेट के जाता है ह सारे चीज महां का गानी नगर रेल्वे स्टेशन ठीक है तो वीडियो का ही पैंट करते हैं वीडियो अच्छा लगा और माचलता आप नहीं हो तो लाइक शेयर अन सब्सक्राइब जरू कीजिएगा मिलते हैं एक्ष वीडियो में